बुद्धवार के दिन जरूर करें छे में से कोई भी एक उपाए हर इक्षा तुरंत होगी पूरी दोस्तों बुद्धवार के दिन जरूर करें इन छे में से कोई भी एक उपाए आपकी जन्व जन्मांतर की गरीबी खतम हो जाएगी साती सात सभी इक्छाएं हाथो हाथ पूर्ण होगी और भगवान स्री गड़ेश जी का आश्रवाद आपके और आपके परिवार पर बना रहेगा जिससे समस्त परिशानियों का होगा अंत और भगवान स्री गड़ेश जी के आशिर्वास से आपके जीवन में होगी सदैव खुशिया ही खुशिया तो दोस्तों चलिए बात करते हैं बुद्धवार की दिन किये जाने वाले महतपुन उपायों के बारे में दोस्तों बुद्धवार के दिन भगवान स्री गड़ेश जी का दिन होता है वो सभी देपताओं में सबसे प्री है इसलिए उनकी पूझा सभी देपताओं से पहले की जाती है भगवान गड़ेश जी की पूझा अरचना करने से घर में शुक शांती और शम्रिधी बनी रहत बुद्धवार के दिन खास तोर पर भगवान स्री गड़ेश जी का पूजन अर्चना करने का विधान है क्योंकि भगवान स्री गड़ेश जी की कृपा काफी विशेश होती है और ये बिगन हरता कहे जाते हैं वो श्वयम रिद्धी शिद्धी के दाता हैं और सुबलाव के प्रदाता हैं भगवान स्री गड़ेश जी सभी बिगनों रोग दोस्तता परेशानियों को दूर कर देते हैं जी हां दोस्तों भगवान स्री गड़ेश जी सभी देपताओं में सबसे पहले पूजे जाने वाले स्तर्ब बिगन हरता मंगल करता हैं अगर इनकी कृपा जिन कार्यों को आरंब करने से पहले भगवान स्री गड़ेश जी का न सिर्फ आवाहन किया जाता है बलकि इनकी विशेष पूजा अर्चिना भी की जाती है। से देरी नहीं लगेगी। दरस्तों जानते हैं भगवान स्री गड़ेश जी के प्रसंद करने के लिए कुछ महत्पूर उपाए और टोटके के बारे में। दरस्तों अगर आप अपने इक्षा अनरूप धन पाने की इक्षा रखते हैं तो आप बुद्धवार की दिन शुब लेकिन लगातार अगर आप ये करते रहें 108 दिन तो यनि बुद्धवार की दिन से सुरू करें और लगातार 108 दिन करें। साथी साथ अगर आप आर्थिक तंगे से जूज रहे हैं धन प्राप्ती नहीं हो रही नोकरी छूट रही है ब्यापार नहीं चल रहा तो जल्द लगेगी ब्यापार तेजी से चलने लगेगा आप हरे रंग का एक सफेद कपड़ा या हरे रंग का एक कपड़ा लें पांच मुठी उसमें साबूत हरी मौंग बांद कर इसकी पोठली बना लें और फिर आप सुर्य अस्त होने के बाद किशी बहते हुए जल में प गडेश जी को आप दूर्बा की मला पहनाएं तो आपको संतान के प्राप्ती होती है बैवाहिक जिवन सुक में रहता है तो गडेश भगवान को दूर्बा बहुत प्रिहश ले दूर्बा जरूर उन्हें चढ़ाएं दूर्बा की माला बना लें या फिर आप चाहें तो 21 प्रसाद के रूप में इसे पूरे परिवार के साथ ग्रहन करें, तो परिवार में कलह कलेश नहीं होते, आप सी प्रेम बना रहता है, अगर आप चाहते कि आपके घर से निगेविटी दूर हो जाए, तो आपको बुद्धवार के दिन गडेश जी के पास जो सिंदूर आपके घर में सुक शांती बनी रहेगी, और भगवान स्री गडेश जी के इक रिपा प्राप्त होगी, दोस्तों एक उपाय और करें, आपको बुद्धवार के दिन गडेश इस्तरोत का पाठ जरूर करना चाहिए, या फिर बिश्णों सहस इस्तरोत का पाठ करें, आप च आप पास के मंदर में रख दें, स्री गडेश जी के चड़ों के पास रख दें, आपकी जीवन की जो परिशानिया हदोर हो जाएंगी, भगवान स्री गडेश जी को लड़ू बहुत प्रिश्टे लड़ू जरूर आप उन्हें चड़ाएं, पर लड़ू बुद्धवार क साहरे थोड़ा सा पानी से गीला कर लें, और फिर आप अपने दाइने हाथ में इस चावल को लेके, और गडेश जी का इस्मरान करते हुए अपने आलमारी के जहां तिजोरी है, वहाँ पर जाकर छिड़क दें, इस चावल को, हल्दे से मिले हुए चावल को, यकीन मानिया आपके घर में भगवान स्री गडेश जी क्रिपा सिधन की कमी कभी नहीं होगी, और हर इक्षा तुरंत होगी पूरी, और आपके जनमांतर की गरीबी दूर हो जाएगी, तो दोस्तों बदवार के दिनी छोटे छोटे उपाई जरूर करें, और साथी साथ दों कमेंट में चरूर लिखेगा, जय गडेश जी, साथ वीडियो को लाइक करेंगा, जयदा जयदा शेर करेंगा, और चैनल को सब्सक्राइब करेंगा, जय गडेश जी